Hello friends, welcome to all of you on my YouTube channel Shine Tutorial. Myself Bindu Prashar. So guys, हम जो थे प्लांट किंगडम को डिस्कस कर रहे थे। प्लांट किंगडम के अंदर हमने एल्गी को कंप्लीट कर लिया था, ठीक है। प्लांट किंगडम में हमारे पास फाइव टाइप्स है। इसमें हमारे पास एल्गी है, BRYOPHYTES हैं, टेरिडोफाइट्स हैं, जिम्नोस्पर्म है, आफ्टर that angiosperm है, ठीक है। तो आज जो हम टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं वो है BRYOPHYTES. कुछ इस तरह की स्ट्रक्चर्स अगर आपने अपने आसपास देखी हैं तो ये क्या है, ये BRYOPHYTES ही हैं, ठीक है। इसमें दो स्ट्रक्चर्स आपको दिख रही होंगी। BRYOPHYTES जो हैं मेनली टू क्लासेस में डिवाइडेड हैं, ठीक है। वैसे तो थ्री हैं, लेकिन एनसीईआरटी के अंदर जो है केवल टू ही क्लासेस जो हैं वो सिलेबस के अंदर दी गई है, जिसमें आते हैं लिवरवर्ट और मॉसेस। तो फर्स्ट पिक्चर जो आप देख रहे हैं ये मॉसेस हैं। आफ्टर that जो है इसमें ये जो गोल गोल स्ट्रक्चर्स आपको दिख रही हैं गैमा कप्स, इनके बारे में भी आगे हम स्टडी करेंगे, ठीक है। तो ये जो थी ये पिक्चर थी लिवरवर्ट्स की। तो चलिए स्टार्ट करते हैं BRYOPHYTES का। BRYOPHYTES के अंदर अगर हम इसके HABITAT की बात करें तो BRYOPHYTES मेनली जो हैं वो शेडी प्लेसेस के अंदर, छायादार जगहों पे और ह्यूमिड प्लेसेस जहाँ पे नमी बहुत अधिक मात्रा में पाई जाती है उस जगह पर ये हमें मिलते हैं। एनसीईआरटी क्या कहती है? एनसीईआरटी कहती है they usually occur in damp, damp मतलब गीली, ह्यूमिड एंड शेडी लोकेलिटीज़, यानी गीली मिट्टी में, ह्यूमिड जहाँ नमी वाली जगह हो, या शेडी लोकेलिटीज़ जहाँ पे जो है छायादार वृक्ष के नीचे या उसके तने के ऊपर भी ये ग्रो कर जाती है। आपने देखा होगा अपने आसपास कई बार क्या होता है कि एक ग्रीन कलर की मैट सी दिखती है, ठीक है, कि घास की एक हरी जो मैट जो है और बहुत मुलायम मुलायम जो है वो हरी एक मैट जो बिछी हुई है वो एक्चुअल में जो है वो BRYOPHYTES ही होते हैं, ठीक है। इसमें हमारे पास थैलस लाइक भी होते हैं, कुछ इरेक्ट स्ट्रक्चर्स भी प्रेजेंट रहते हैं। सो BRYOPHYTE की STRUCTURE की अगर हम बात करें तो इसकी मेन PLANT BODY जो है वो गैमेटोफिटिक है। गैमेटोफिटिक मतलब हैप्लॉइड है। PLANT BODY जो है BRYOPHYTES की वो मोर डिफ्रेंशिएटेड है than that of the algae. अब देखिए एल्गी के अंदर हमने क्या पढ़ा था, एल्गी में हमारे पास थैलॉइड स्ट्रक्चर्स होती हैं, ठीक है। तो इसमें भी जो है वो थैलस लाइक ही होती है, लेकिन ये एल्गी से थोड़ी ज़्यादा डिफ्रेंशिएटेड होती है। इसमें क्या होता है, रूट लाइक या स्टेम लाइक या फिर, अ, जो लीव्स लाइक स्ट्रक्चर जो है वो प्रेजेंट होती हैं। एक्चुअल में नहीं होती, लेकिन लाइक मतलब लीफ लाइक उसके जैसी मिलती जुलती स्ट्रक्चर होंगी, लेकिन एक्चुअल में वो लीफ नहीं होगा या रूट नहीं होगी या स्टेम नहीं होगी।
नेक्स्ट इसका जो थैलस होता है लाइक एंड प्रोस्टेट और इरेक्ट, ठीक है, थैलस लाइक होगा और कैसा होगा, प्रोस्टेट। प्रोस्टेट मतलब ज़मीन से चिपका हुआ, ठीक है, यानी कि हॉरिजेंटल इसमें रहेगा, और इरेक्ट मतलब सीधा खड़ा भी हो सकता है ये। तो डिपेंड करता है कि कौन सी स्पीशीज़ है और उसका थैलस जो है या तो वो हॉरिजेंटल पोजीशन में प्रेजेंट होगा या इरेक्ट पोजीशन में वो प्रेजेंट रहेगा। And attach to the substratum, substratum वो चीज़ जिसके साथ ये चिपकी हुई अवस्था में मिलेगा, ठीक है, चिपका हुआ रहेगा, ठीक है, यानी कि उसको एज ए आधार लेके, यानी कि उसके ऊपर ही वो ग्रो करेगा, ठीक है। तो सबस्ट्रेटम जो है वो कोई ट्री भी हो सकता है, रॉक भी हो सकता है, या फिर वो सॉइल भी हो सकती है। अब जब सबस्ट्रेटम के साथ ये अटैच रहेगा, ठीक है, तो कैसे अटैच रहेगा, यूनिसेलुलर या मल्टी सेलुलर राइजोइड से। राइजोइड क्या होते हैं, rhizoids are the root like structure, root की तरह STRUCTURE होती हैं, एक्चुअल में रूट नहीं होती, लेकिन थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर्स होंगी, ठीक है, जो रूट की तरह ही दिखती हैं, ठीक है। डायग्राम भी देखते हैं हम आगे इसकी। तो थैलस लाइक एंड प्रोस्टेट और erect attach to the substratum by unicellular और मल्टी सेलुलर राइजो। राइजोइड्स का डिपेंड करता है कि वो कौन सी स्पीशीज़ है। अगर वो हमारे पास क्लास आती है लिवर वर्ट से तो ये मेनली यूनिसेलुलर होंगे, ठीक है। और यूनिसेलुलर के साथ ही क्या होगा, ये बिल्कुल, अम, मतलब ब्रांच्ड नहीं होगा वहाँ पे। अगर लिवर वर्ट की बात करेंगे तो उसमें ये हमारे पास राइजोइड्स जो होते हैं मल्टी सेलुलर भी होते हैं और ब्रांच्ड भी होते हैं, ठीक है। चलिए इसकी डायग्राम देख लेते हैं। स्टार्टिंग की फर्स्ट थ्री STRUCTURE अगर आप देखें, ठीक है, ये ऊपर वाली STRUCTURE जो है वो थैलस लाइक, जिसमें राइजोइड्स ये फाइन थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर्स आपको दिख रही हैं, और नीचे जो सी है, सी, अ, फिगर है, तो उसमें आप देखेंगे कि ये हमारे पास लिवर वर्ट की STRUCTURE है, जिसमें मेन एक्सिस से नीचे जो है वो राइजोइड्स प्रेजेंट है, ठीक है। तो जो STRUCTURE आप देख रहे हैं तो इसमें हमारे पास root like, stem like, leaves like भी है, गैमेटोफिटिक फेस उसमें दिख रहा है, ठीक है। ऊपर वाला जो कैप्सूल और सीटा है that is sporophytic face है इसका। मेन PLANT BODY कैसी रहेगी, गैमेटोफिटिक ही रहेगी, ठीक है। SPOROPHYTE जब हमारे इसके अंदर जो है SEXUAL REPRODUCTION वगैरह होती है तब ये फेस रहेगी, ठीक है। ऊपर अगर आप देखें ये लिवर वोर्ट की स्ट्रक्चर्स हैं ए एंड we, तो यहाँ पे थैलस लाइक स्ट्रक्चर्स हैं, ठीक है। इसमें राउंडेड स्ट्रक्चर्स, गैमा कप्स भी हैं, ठीक है। सेक्सुअल स्ट्रक्चर्स इसके ऊपर जो है आर्कीगोनियोफोर और एंथ्रीडियोफोर, ठीक है, ये हम आगे भी डिस्कस करेंगे इसके बारे में। अभी हमने जो था राइजॉइड्स की STRUCTURE देखनी थी, तो राइजॉइड्स लिवर वर्ट्स के अंदर यूनिसेलुलर होता है, अनब्रांच्ड होता है, अ, और जो हमारे पास मॉसेज होती हैं उसमें ये मल्टी सेलुलर और ब्रांच्ड भी रहता है, ठीक है।
अब नेक्स्ट STRUCTURE देखिए, इसमें देखिए राइजोइड्स जो हैं वो हमें बिल्कुल fine thread like white colour की STRUCTURE जो है आसानी से देखने को मिल रही है। ऊपर थैलस है, ठीक है, नीचे राइजोइड्स हैं, ठीक है। तो इसी से एक बाय कैपिलरी एक्शन जो है ये सॉइल से वाटर और मिनरल जो ऑब्टेन कर लेता है।
सो रियल स्ट्रक्चर जो थी राइजोइड्स की वो भी आपने देख ली, ठीक है। चलिए आगे डिस्कस करते हैं। सो, जैसा कि हमने डिस्कस कर लिया, they may possess root like, leaf like और स्टेम लाइक स्ट्रक्चर। ये लाइन आपकी एनसीईआरटी के अंदर भी दी गई है। ट्रू स्ट्रक्चर्स प्रेजेंट नहीं होती, लेकिन root like, leaf like, stem like structure जो है वो प्रेजेंट रहती हैं। नेक्स्ट ये दो जो स्ट्रक्चर्स है आपकी एनसीईआरटी में गिवन है, इसमें फर्स्ट है फ्यूनेरिया, सेकंड है हमारे पास एग्जाम्पल स्फेग्नम का। इसमें फ्यूनेरिया के अंदर हमारे पास GAMETOPHYTE और स्पोरोफिटिक दोनों जनरेशन्स दी हुई हैं, ठीक है, क्योंकि अभी हम REPRODUCTION के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं तो उससे पहले GAMETOPHYTE और SPOROPHYTE, क्योंकि मेन PLANT BODY जो है इसकी गैमेटोफिटिक है। गैमेटोफिटिक के अंदर इसमें leaf like structures, main axis और राइजॉइड्स आते हैं, ठीक है। और नेक्स्ट है हमारे पास स्पोरोफिटिक, इसमें सीटा और कैप्सूल इसमें प्रेजेंट रहेंगे। इस कैप्सूल के अंदर ही जो है वो हमारे पास स्पोर्स प्रोड्यूस करेंगे स्पोरोफिटिक जनरेशन के बाद। नेक्स्ट स्फेग्नम जो है इसका गैमेटोफिटिक, अ, फाइट दिया हुआ है, आर्किगोनियल ब्रांच इसकी अलग से दी गई है। आर्किगोनियल मतलब ये हमारे पास फीमेल ब्रांच है और एंथ्रीडियल ब्रांच ये हमारे पास इसकी मेल ब्रांच है। So guys now take a look reproduction in the BRYOPHYTES. BRYOPHYTES के अंदर REPRODUCTION किस तरह की होती है, तो इसमें ASEXUAL REPRODUCTION जो रहेगी वो होगी बाय फ्रेगमेंटेशन, बाय गैमा कप्स और by budding in the protonema. या तो फ्रेगमेंटेशन के थ्रू गैमा कप स्ट्रक्चर्स होती है, जिसे आगे हम डायग्राम में देखते हैं, ठीक है, एक पिक दिखाऊंगी उससे आप अच्छी तरह से समझ जाएंगे। बडिंग इन प्रोटोनीमा, तो ये भी हम आगे देखेंगे किस तरह से प्रोटोनीमा इसके अंदर अराइज करती है। प्रोटोनीमा से बड निकलेगी और that bud is capable to growing in a complete plant. तो ये है हमारे पास स्ट्रक्चर, इसमें आप देख रहे होंगे ये बड इसमें से जो हल्की सी अराइज करी है, यही बड जो है एक कंप्लीट गैमेटोफिटिक PLANT BODY को जो है अपने में से प्रोड्यूस करती है, या उसमें से गैमेटोफिटिक PLANT BODY जो है वो ग्रो कर जाती है, राइज कर जाती है, ठीक है। इसी से पूरा प्लांट जो है, और ये फेस जो है वो मेनली आता है स्पोरोफाइट जो फेज होता है उसमें जो स्पोर प्रोड्यूस होते हैं, उसके बाद ये प्रोटोनीमा स्टेज जो है ये हमारे पास आती है मॉसिस के अंदर, ठीक है। मॉसिस के अंदर, अ, जो है ये स्टेज देखी जाती है प्रोटोनीमा, ठीक है। तो ये SEXUAL REPRODUCTION के बाद ये स्टेज आती है, ठीक है। इसको कंसीडर किया जाता है as a ASEXUAL phase. Next जो ये पिक्चर आप देख रहे हैं इसमें गैमा कप और प्रोटोनीमा है। गैमा कप्स में देखिए ये जो हमारे पास थैलस लाइक स्ट्रक्चर है उसके ऊपर ये राउंडेड स्ट्रक्चर जो आप देख रहे हैं ना, कप से ऐसे लग रहा है कि चाय के कप रखे, इन्हीं को गैमा कप्स कहा जाता है। और इन्हीं के अंदर जो ये छोटी-छोटी बर्ड्स दिख रही हैं, इन्हीं बर्ड्स से जो है एक कंप्लीट PLANT BODY जो है वो तैयार
हो जाती है। They are capable to grow in a complete PLANT BODY. ये भी हमारे पास एसेक्सुअल टाइप ऑफ REPRODUCTION रहेगी और ये रहेगी लिवरवर्ट्स के अंदर। प्रोटोनीमा जो है वो आती है मॉसिस के अंदर और गैमा कप्स जो है ये आती है लिवरवर्ट्स के अंदर। नेक्स्ट है हमारे पास SEXUAL REPRODUCTION in BRYOPHYTES। Sex organs जो होते हैं BRYOPHYTES के वो मेनली कैसे होते हैं? मल्टी सेलुलर होते हैं। मल्टी सेलुलर में इसमें हमारे पास मेल सेक्स ऑर्गन्स भी रहेंगे और फीमेल सेक्स ऑर्गन्स भी रहेंगे। जो मेल सेक्स ऑर्गन है BRYOPHYTES के अंदर वो रहेगा ANTHERIDIUM। ANTHERIDIUM के अंदर क्या होता है, दो फ्लैजिलेट वाले जो स्पोर्स हैं वो प्रोड्यूस होंगे। They produce biflagellated antherozoid. दो फ्लैजिला वाले एंथीरियोजॉइड्स जो हैं ये प्रोड्यूस करेंगे। जो फीमेल सेक्स ऑर्गन होता है BRYOPHYTES के अंदर उसको आर्कीगोनिया कहा जाता है। ये फ्लास्क शेप्ड होता है, ठीक है। इसके अंदर ये आगे गलत लिखा है, एंथीरोजॉइड्स लिख दिया है। इसमें आप लिखेंगे कि जो हमारे पास फ्लास्क शेप्ड आर्कीगोनिया होता है उसके अंदर सिंगल एग सेल प्रेजेंट रहता है। क्या प्रेजेंट रहता है? सिंगल एग सेल्स, ठीक है। BRYOPHYTES को एम्फीबियंस ऑफ PLANT KINGDOM कहा जाता है। इंपॉर्टेंट है ये। BRYOPHYTES को क्या बोला जाता है? Amphibians of the PLANT KINGDOM। क्यों कहा जाता है इनको amphibians of the PLANT KINGDOM? देखिए, एम्फीबियंस वो होते हैं जो कि पानी के अंदर भी रह सकते हैं और ज़मीन के ऊपर टेरेस्ट्रियल भी होते हैं। तो BRYOPHYTES भी वैसे हैं, वैसे ही कि मतलब जैसे एल्गी हमारे पास कम्प्लीटली एक्वाटिक थी। अब BRYOPHYTES के अंदर क्या होता है, ये थोड़े पानी से बाहर निकल आए हैं। ये टेरेस्ट्रियल प्लांट्स हैं, लेकिन इनको अपनी SEXUAL REPRODUCTION को कंप्लीट करने के लिए वाटर की ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि जो मेल हमारे पास सेक्स ऑर्गन ANTHERIDIUM है उसमें से जब रिलीज़ होंगे गैमेट्स तो एंथीरोजॉइड्स उसमें से रिलीज़ होंगे, तो वाटर करंट के थ्रू ही या पानी के द्वारा ही वो फीमेल सेक्स ऑर्गन आर्कीगोनिया तक पहुँचते हैं। So BRYOPHYTES are also called amphibians of the PLANT KINGDOM because these plants can live in soil, ज़मीन पे रह सकते हैं, but are dependent on water for the SEXUAL REPRODUCTION। अपनी SEXUAL REPRODUCTION के लिए ये किसके ऊपर डिपेंड रहते हैं? ये डिपेंड रहते हैं पानी के ऊपर। That's why they are known as the amphibian of PLANT KINGDOM। ये जो स्ट्रक्चर्स आप यहाँ पे देख रहे हैं, कमेंट सेक्शन में आप मुझे बताएंगे एनसीईआरटी के अंदर STRUCTURE दी हुई थी आर्कीगोनिया की और एंथ्रीडी
ANTHERIDIUM की, ठीक है। वहाँ पे आर्कीगोनियोफोर एंथ्रीडियोपोर लिखा हुआ है, ठीक है। तो कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि फर्स्ट पिक्चर और सेकंड पिक्चर, सेकंड पिक्चर में तो देखिए दोनों ही आपको दिख रहे हैं। तो इस तरह की जो कंडीशन होती है जिसमें एक ही थैलस के ऊपर दोनों सेक्स ऑर्गन जो प्रेजेंट होंगे वो कैसे होंगे, मोनिशियस प्लांट्स होंगे, ठीक है। यानी कि दोनों ही उसके ऊपर प्रेजेंट हैं, एक साथ प्रेजेंट है, मेल सेक्स ऑर्गन भी और फीमेल सेक्स ऑर्गन भी उसके ऊपर जो है वो प्रेजेंट रहेगा। तो कमेंट करके प्लीज़ बताइएगा, मुझे भी पता लगे कि आप इसको समझ रहे हैं या नहीं। Now next structure जो है एनसीईआरटी के अंदर गिवन है, इसको अच्छे से समझिएगा, ठीक है। इसमें हमारे पास दो गैमेटोफिटिक PLANT BODY दी गई है, एक जो है वो फीमेल थैलस है, दूसरा जो है वो मेल थैलस है, ठीक है। इसमें नीचे राइजॉइड्स प्रेजेंट है, गैमा कैप्स के बारे में हमने डिस्कस कर लिया अभी, ठीक है। वेजिटेटिव REPRODUCTION, सॉरी ये ASEXUAL REPRODUCTION में ये हेल्प करते हैं, बड अराइज होती है इसमें से और कंप्लीट PLANT BODY को ये जो है वो वहाँ से उसकी ग्रोथ हो जाती है, ठीक है। तो फीमेल थैलस को जब हम देखते हैं तो हमने क्या पढ़ा था कि जो फीमेल सेक्स ऑर्गन होता है फ्लास्क शेप्ड होता है और सिंगल एग उसके अंदर प्रेजेंट रहता है। तो आर्कीगोनियोफोर, इसमें क्या होता है, आर्कीगोनिया प्रोड्यूस होंगे, क्योंकि ये जो फ्लावर शेप्ड आप इसके ऊपर दिख रही है, एक्चुअल में इसमें क्या है कि बहुत सारी ये जो फ्लास्क शेप्ड STRUCTURE है इसमें एक जो है हमारे पास एक आर्कीगोनियो नहीं है, बहुत सारे आर्कीगोनिया जो है इसके आसपास अटैच्ड है इसी सिंगल STRUCTURE के ऊपर, ठीक है। ये डंडी दिख रही है ना आर्कीगोनियोफोर, तो इसी के ऊपर जो है आर्कीगोनिया बहुत सारे प्रेजेंट रहेंगे। एंथ्रीडियोफोर में भी वैसा ही होगा। ये हमारे पास मेल थैलस है, मेल थैलस के ऊपर ये मेल सेक्स ऑर्गन प्रेजेंट है। एंथ्रीडियोफोर मतलब कि इसके अंदर जो है वो ANTHERIDIUM होंगे और उसी के अंदर जो है मेल गैमीट्स जो है प्रोड्यूस होंगे। अब male sex organ, female sex organ दोनों के बारे में हमने डिस्कस कर लिया है। मेल सेक्स ऑर्गन से जो है एंथीरियोजॉइड्स जो है जब वो रिलीज होंगे तो हमने क्या पढ़ा था, एम्फीबियंस ऑफ PLANT KINGDOM, तो वाटर की ज़रूरत पड़ेगी इसको, ठीक है। तो जैसे ही the antherozoids are release into water where they come in contact with the archegonia, जैसे ही एंथीरियोजॉइड्स जो हैं वो मेल जो हमारे पास PLANT BODY थी उससे रिलीज होंगे, ठीक है। तो रिलीज होके कहाँ जाएँगे, वाटर के अंदर जाएँगे, जहाँ वो किसके कांटेक्ट में आएँगे, ARCHEGONIUM के कांटेक्ट में आएँगे। ARCHEGONIUM के अंदर क्या प्रेजेंट है, सिंगल एग सेल वहाँ पे प्रेजेंट है, उस तक इन एंथीरियोजॉइड्स को पहुँचना है। एन एंथीरियोजॉइड, एक ही एंथीरियोजॉइड उसमें से फ्यूज करेगा विद द एग, एग के साथ जब वो फ्यूज करेगा, ठीक है, उनमें फर्टिलाइजेशन होगी and they produce the zygote, वहाँ पे जाइगोट की प्रोडक्शन होगी। And antherozoid fuses with the egg to produce the zygote.
जैसे ही ये जाइगोट वहाँ पे प्रोड्यूस हो रहा है, अब एल्गी में हमारे पास क्या होता था कि वहाँ पे जो जाइगोटिक स्टेज थी वो नहीं आती थी, वहाँ पे स्पोरोफिटिक स्टेज आ जाती थी, ठीक है। वही स्पोरोफिटिक फेज, इसी को जाइगोटिक फेज भी कहा जाता था, ठीक है। यानी कि एक ही स्टेज आती थी हमारे पास और उसी में मियोसिस होती थी, ठीक है, और स्पोर प्रोड्यूस हो जाते थे। लेकिन इसमें ऐसा नहीं है, यहाँ पे जाइगोट के अंदर एकदम से रिडक्शनल डिवीज़न यानी कि मियोसिस नहीं होगी। इसमें क्या होगा, ये जो जाइगोट है पहले ये कन्वर्ट होगा इनटू ए SPOROPHYTE, जो कि एक मल्टी सेलुलर बॉडी होगी। Zygote does not undergo reductional division immediately, एकदम से उसके अंदर रिडक्शनल डिवीजन नहीं होगी। They produce a multicellular body that called sporophyte. वो क्या एक मल्टी सेलुलर बॉडी प्रोड्यूस करेंगे जिसको SPOROPHYTE कहेंगे। अब जैसे कि पीछे हमने जो थी वो डायग्राम में क्या देखा था कि जो SPOROPHYTE था ना वो किसके ऊपर प्रेजेंट था, गैमेटोफिटिक बॉडी के ऊपर प्रेजेंट था। तो ये SPOROPHYTE जो है, the sporophyte is not free living, अकेला नहीं रह सकता ये, ठीक है, इसको डिपेंड रहना पड़ता है किसके ऊपर, GAMETOPHYTE के ऊपर। Sporophyte is not free living but attach to the photosynthetic gametophyte and derive its nutrition from it. इसको खाना कहाँ से मिलेगा, फोटो सॉरी गैमेटोफिटिक जो हमारे पास फोटोसिंथेटिक पार्ट होगा, क्योंकि फोटोसिंथेटिक है वो तो अपना खाना बनाएगा, ठीक है। तो SPOROPHYTE क्या करेगा, अपने न्यूट्रिशन के लिए जो वो है वो किसके ऊपर डिपेंड रहेगा, गैमेटोफिटिक PLANT BODY के ऊपर, उस GAMETOPHYTE के ऊपर वो डिपेंड रहेगा और उसी से अपना न्यूट्रिशन जो है वो डिराइव करेगा। Now some cells of the sporophyte undergo reductional division, meiosis होगी टू प्रोड्यूस हैप्लॉइड स्पोर। अब जैसे कि हमने देखा था जाइगोट एकदम से उसके अंदर रिडक्शनल डिवीजन नहीं हुई थी, उसने क्या किया, उसने पहले एक मल्टी सेलुलर SPOROPHYTE बनाया और ये SPOROPHYTE किसके साथ अटैच है, गैमेटोफिटिक PLANT BODY के साथ अटैच है। अब इस SPOROPHYTE के अंदर जो है रिडक्शनल डिवीजन होगी। ये SPOROPHYTE कैसा था, डिप्लॉयड होगा। जाइगोट जो हमारे पास बनेगा वो कैसा रहेगा, डिप्लॉयड रहेगा और इसमें अब रिडक्शनल डिवीजन होगी, यानी जो स्पोर प्रोड्यूस होंगे वो कैसे होंगे, वो हमारे पास हैप्लॉइड होंगे। यही हैप्लॉइड स्पोर्स जो हैं ये जब जर्मिनेट करेंगे तो क्या प्रोड्यूस करेंगे, GAMETOPHYTE। The spores germinate to produce GAMETOPHYTE, ठीक है। तो SEXUAL REPRODUCTION में क्या हुआ, जो हमारे पास ARCHEGONIA था, ANTHERIDIUM था, ARCHEGONIA ने मेल गैमीट प्रोड्यूस करे, ठीक है, और जो हमारे सॉरी जो हमारे पास ANTHERIDIUM था उसने जो था मेल गैमीट प्रोड्यूस करे। ARCHEGONIA के अंदर सिंगल एग सेल्स होता है, ये मेल गैमीट्स जो है थ्रू वाटर जो है ARCHEGONIA तक पहुंचेंगे।
वहाँ पे फर्टिलाइजेशन होगी। फर्टिलाइजेशन के बाद क्या होगा, उसमें माइटोसिस होगी, माइटोसिस होगी, जाइगोट की प्रोडक्शन होगी। अब ये जो जाइगोट है उसमें रिडक्शनल डिवीजन नहीं हो रही है, थ्रू माइटोसिस ही वो क्या करेगा, स्पोरोफिटिक PLANT BODY बनाएगा, स्पोरोफाइट प्रोड्यूस होगा। उस स्पोरोफाइट के अंदर जो है रिडक्शनल डिवीजन होगी यानी मियोसिस होगी और हैप्लोइड स्पोर प्रोड्यूस करेंगे। ये हैप्लोइड स्पोर्स जो है फिर से माइटोसिस के थ्रू जो है वो गैमेटोफाइटिक PLANT BODY को प्रोड्यूस करेंगे। नाउ इससे अब जो है हम आसानी से समझ जाएंगे। इस डायग्राम को ध्यान से देखिएगा। इसमें देखिए हमारे पास हैप्लोइड गैमेटोफिटिक जनरेशन है। इसमें हमारे पास एक मेल PLANT BODY रहेगी, एक जो है फीमेल PLANT BODY रहेगी। एक के अंदर जो है ANTHERIDIUM है, दूसरे के अंदर जो है वो आर्कीगोनिया है, ठीक है। ANTHERIDIUM के अंदर स्पर्स यानी कि मेल गैमीट प्रोड्यूस होंगे, ठीक है। आर्कीगोनिया के अंदर जो है वो एग रहेगा। अब ये जो है जैसे ही इसको वाटर मिलेगा, ANTHERIDIUM को जैसे ही वाटर मिलेगा तो उसमें से जो है उसके मेल गैमीट्स जो थे यानी जो स्पर्म्स थे वो रिलीज़ हो जाएंगे। रिलीज़ होके वो कहाँ तक पहुँचेंगे, उनको पहुँचना है ARCHEGONIUM तक। ARCHEGONIUM के अंदर क्या करना है, उनको फर्टिलाइजेशन करनी है। जैसे ही वहाँ फर्टिलाइजेशन होगी जाइगोट प्रोड्यूस होगा, ठीक है। एम्ब्रियो लिखा है यहाँ पे, जाइगोट की प्रोडक्शन होगी और ये कैसा होगा, डिप्लॉयड होगा, ठीक है, डिप्लॉयड होगा और ये स्पोरोफिटिक जनरेशन में आ जाएगा, ठीक है। जब हमारे पास ANTHERIDIUM और एग, ठीक है, ANTHERIDIUM के अंदर जो हमारे पास मेल गैमीट्स बने थे ये भी थ्रू माइटोसिस ही बने थे, ठीक है, माइटोसिस ही हो रही थी यहाँ तक, जहाँ तक फर्टिलाइजेशन से लेके जब हमारे पास ये जाइगोट बन रहा है यहाँ तक हमारा जो प्रोसेस चलेगा वो माइटोसिस ही चलेगी, ठीक है। नेक्स्ट क्या हुआ, जब हमारे पास ये जाइगोट जो था जब स्पोरोफाइट में कन्वर्ट हुआ, ठीक है, अब जाइगोट कैसा था हमारे पास, ये डिप्लॉयड था, स्पोरोफाइट भी कैसा है, डिप्लॉयड है, यहाँ पे भी हमारे पास माइटोसिस ही होगी। लेकिन जब स्पोरोफाइट के अंदर हैप्लोइड स्पोर प्रोड्यूस होंगे तब हमारे पास क्या होगी, मियोसिस होगी, ठीक है, मियोसिस होंगी। फिर ये स्पोर्स जैसे ही जर्मिनेट करेगा, इसमें हमने प्रोटोनीमा पढ़ा था ना पीछे, तो प्रोटोनीमा विद बड यहाँ पे जो है वो अराइज करेगी और यही बड जो है ये आगे क्या हो जाएगी, ग्रो कर जाएगी गैमेटोफिटिक PLANT BODY के अंदर, ठीक है, गैमेटोफिटिक जनरेशन देगी। और ये जो स्पोर से आगे गैमेटोफिटिक फेस आ रहा है ये भी हमारा थ्रू माइटोसिस ही होगा।
ठीक है, तो ये जो एग्जाम्पल था ये रहा है लीव, सॉरी मॉसिस का, ठीक है, जिस मॉसिस के अंदर ही हमारी प्रोटोनीमा स्टेज आती है। ये जो प्रोटोनीमा से जब गैमेटोफिटिक यानी कि स्पोर से प्रोटोनीमा फिर गैमेटोफिटिक फेज जो आ रहा है, इसको कंसीडर कर, किया जाता है एज ए ASEXUAL REPRODUCTION. ठीक है, BRYOPHYTES के अंदर पहले हमारे पास इसी फेज में ये जो डायग्राम आप देख रहे हैं इसमें हमारे पास दोनों ही शो हो रही हैं, इसमें ASEXUAL REPRODUCTION भी है और थ्रू प्रोटोनीमा जो है वो ASEXUAL REPRODUCTION है। बाकी जो ये ARCHEGONIUM ANTHERIDIUM के थ्रू हो रही है ये माइटोसिस और मियोसिस में, ये हमारे पास SEXUAL REPRODUCTION है। ठीक है, तो आज के टॉपिक में हम इतना ही स्टडी करेंगे। नेक्स्ट इसकी क्लासेस हैं, थ्री क्लासेस जो हैं वो मेनली इसकी होती हैं, लीवर वर्ट्स हैं, हॉर्न वर्ट्स हैं और मॉसेस हैं। ठीक है, हॉर्न वर्ट्स जो हैं एनसीईआरटी ने अपने सिलेबस में नहीं दे रखा है, तो हम केवल दो को ही डिस्कस करेंगे, लीवर वर्ट्स को और साथ में मॉसेस को। ठीक है, तो आज के लिए बस इतना ही। प्लीज़ मेरे चैनल को शेयर करें, सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं कि आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा। ठीक है, और कल के वीडियो में हम लीवर वर्ट्स और मॉसेस को जो है वो डिस्कस करेंगे, साथ ही उनकी इकोनॉमिक इम्पोर्टेंस के बारे में भी स्टडी करेंगे। तो कल तक के लिए good bye and thank you.